तो जब आप इसमें बड़े टायर लगाते हैं तो इंजन सीज होने का खतरा होता है और माइलेज तो कभी भी आपको अच्छा नहीं मिल सकता। चिपचिपापन देख रहे हैं, बाकी है, यानी कि मेरी गाड़ी अभी परफेक्ट है, कोई दिक्कत नहीं है। जो गाड़ी आपको 12-14 का माइलेज देती है, हो सकता है वो गाड़ी आपको सिर्फ 7 या 8 का माइलेज दे। पेट्रोल और डीजल की कीमतें आपस में ड्रैग रेस कर रही हैं, कौन कब किससे आगे निकलेगा किसी को नहीं पता, लेकिन रोज़ कीमत बढ़ जाती है। आज मैं अपने इस वीडियो में बताने वाला हूं और आपको फील कराने वाला हूं कि बेशक आपके पास पेट्रोल कार है, लेकिन आप कुछ बचा सकते हैं, यानी कि बढ़िया माइलेज हासिल कर सकते हैं। कुछ चीज़ों को ही तो ध्यान देने की ज़रूरत है। वो चीज़ें क्या हैं आपको अपनी इस वीडियो में बताने वाला हूं, तो वीडियो अंत तक जरूर देखिएगा अगर आपको चाहिए आज के इस महंगाई वाले ज़माने में बढ़िया माइलेज। तो चलिए शुरू करते हैं। अगर आप सोच रहे हैं कि मैं टायर के पास क्यों बैठा हूँ, पेट्रोल तो टंकी में पड़ता है, तो आपको बता दूँ ये टायर सबसे अहम भूमिका निभाते हैं गाड़ी को माइलेज देने में। तो इनका ग्रिप दुरुस्त रहना ज़रूरी है और समय-समय पर आपको हवा चेक करवाते रहना है। जब आप सड़क पर लेके निकलो इसे तो ये एकदम जब परफेक्ट रहेगा। और परफेक्ट कैसे रहेगा, अब आपके दिमाग में आ रहा होगा कि कैसे पता लगाएं कि कितनी हवा इसमें होनी चाहिए। दरवाजे पर लिखा रहता है कि आपको कितना एयर प्रेशर मेंटेन करना है। तो ये सारी चीज़ें आपको बहुत मैटर करती हैं। टायर तंदुरुस्त रहेंगे तो गाड़ी का माइलेज बेस्ट रहने वाला है। अगर टायर ख़राब हो गए तो गाड़ी का माइलेज पूरा चला जाएगा, यानी कि जो गाड़ी आपको 12-14 का माइलेज देती है, हो सकता है वो गाड़ी आपको सिर्फ 7 या 8 का माइलेज दे। इसके अलावा एक बात का जिक्र और ज़रूरी है, अगर आपको मज़ा आता है देखने में बड़े-बड़े टायर, बड़े-बड़े अलॉय, तो गाड़ियों में नहीं करवाना चाहिए। जो इसमें आपको टायर प्रोफाइल मिलता है, सपोज करिए one ninety five sixty R sixteen Magnite में मिल रहा है, तो ये इंजीनियर्स ने बनाया है किस लिहाज से, इस गाड़ी के वजन, इंजन स्पेसिफिकेशन के लिहाज से यहाँ पर दिया हुआ है। तो जब आप इसमें बड़े टायर लगाते हैं तो इंजन सीज होने का खतरा होता है और माइलेज तो कभी भी आपको अच्छा नहीं मिल सकता, इसलिए मॉडिफिकेशन से दूर रहें। आइए अब आपको एक और अहम बात बताता हूँ जो कि गाड़ी के माइलेज के सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है। अगर आपको बढ़िया माइलेज चाहिए तो देखिए क्या है कि ये सर्विस बहुत ज़रूरी है और इंजन ऑयल समय-समय पर चेंज करवाते रहना चाहिए। तो ये देखिए निकाल लीजिए, हर कोई निकाल सकता है। और मैं आपको बता सकता हूँ कि अभी इसमें सर्विस की ज़रूरत है या नहीं। तो ये चिप चिपचिपापन देख रहे हैं, बाकी है, यानी कि मेरी गाड़ी अभी परफेक्ट है, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये सारी चीज़ें अगर आप सर्विस ना भी करवा पाएँ तो कहा जाता है सिर्फ इंजन ऑयल चेंज कर लें, जो कि बहुत ईजी होता है, आप खुद भी कर सकते हैं। लेकिन खुद करने के बजाय मुझे नहीं लगता कि आप इतना जहमत उठाएंगे, तो आप आराम से जाकर करवा लीजिए और ये गाड़ी आपको सबसे बेस्ट माइलेज जो कंपनी क्लेम करती है वो आपको देती रहेगी। तो वो कुछ बातें थी जो गाड़ी को बाहर से आप केयर कर सकते हैं, और ये कुछ बातें हैं जब आप ड्राइव करते हैं तो वहाँ पर आपको ध्यान रखना चाहिए। तो सबसे पहला पॉइंट यहाँ पर, यानी कि तीसरा पॉइंट जो मैं जिक्र करने जा रहा हूँ, गाड़ी का अलाइनमेंट, यानी कि जब आप गाड़ी चलाते हैं तो स्टीयरिंग इसी सीध में होना चाहिए जब आप किसी सीधी लेन में चल रहे होते हैं, और जब आप गाड़ी ड्राइव कर रहे हैं, जैसे आप गाड़ी चला रहे हैं तो ये चलते चले जाना चाहिए वहाँ पर, ये नहीं कि किसी तरह पे भागने लगे गाड़ी। जब इधर भागने लगे या फिर इधर भागने लगे, समझ जाइए कि गाड़ी में अलाइनमेंट आ गया है और आपको अलाइनमेंट करवाने के लिए इसे उस सेंटर पर लेके जाना है। अगर सर्विस पे नहीं करवा पाए हैं तो बहुत सारे अलाइनमेंट शॉप, यानी कि जो टायर शॉप होते हैं, वहाँ पर आपको अलाइनमेंट करके दे देती हैं कंपनियाँ, उनके अलग-अलग रेट होते हैं, लेकिन इससे माइलेज बहुत ज़्यादा प्रभावित होता है, तो गाड़ी का अलाइनमेंट करवाना ज़्यादा सही रहेगा। तो ये एक बात ये थी जो आपको ध्यान रखनी चाहिए।
तो दोस्तों, आप ड्राइव कैसे करते हैं उस पर पूरा निर्भर करता है गाड़ी का माइलेज। तो आपकी ड्राइविंग स्टाइल परफेक्ट होनी चाहिए, यानी कि जब आप गाड़ी चला रहे हैं, ये नहीं जैसे मैंने अभी उठाना शुरू किया तो मैं आराम से हल्के पैर से उठा के और जब मुझे शिफ्ट करना है तो नहीं फटाक से शिफ्ट कर दिया, ये देखिए आराम से शिफ्ट किया। और अगर आप ऐसा करेंगे तो बहुत सारा आप माइलेज बचा पाएंगे। और एक कंसिस्टेंस स्पीड जो होती है उसको आपको फॉलो करना है, नहीं कि फालतू मतलब जैसे आपने एक्सीलरेट कर दिया फिर डाउन आ गए, ये नहीं करना है। आराम आराम से चलाते जाइए, माइलेज अच्छा मिलेगा। और गाड़ी को अगर आप 60 से 80 के बीच में रखेंगे तो आपको मैक्सिमम माइलेज मिलेगा, यानी कि जो कंपनी नहीं क्लेम करती है उससे ज़्यादा भी माइलेज आप हासिल कर सकते हैं। लेकिन ओवरऑल सिनेरियो में अगर आप 100 तक भी गाड़ी चलाते हैं तभी आपको बेस्ट माइलेज मिलने वाला है। लेकिन इसके ऊपर जैसे आप जाते हैं माइलेज गाड़ी का पूरी तरीके से प्रभावित हो जाता है। पांचवा पॉइंट जो कि बेहद ज़रूरी है, अगर आपकी गाड़ी में क्रूज़ कंट्रोल है तो ये आपके लिए वरदान साबित हो सकता है अगर खुले रास्ते पर आप गाड़ी चला रहे हैं। सपोज करिए कि अगर मैं खुले रास्ते पर हूँ, जैसे कि मैं यहाँ पर चल रहा हूँ, तो मैं क्या करूँगा, क्रूज़ कंट्रोल लगा दूंगा। मैंने क्रूज़ कंट्रोल लगा के गाड़ी छोड़ दिया है, 43 पे चल रही है, एक कंसिस्टेंट स्पीड में फॉलो कर रहा हूँ। मैं गियर भी चेंज कर देता हूँ, मैं गियर भी चेंज कर देता हूँ। तो अभी क्या हो रहा है कि इस स्पीड पर जब ये गाड़ी चल रही है तो सबसे बेस्ट माइलेज मैं आपको दिखा भी देता हूँ यहाँ पर तुरंत, क्योंकि अभी फटाक से चलाना शुरू किया तो इस पर 10.3 आ रहा है, लेकिन जब आप थोड़ा देर से चलाते रहेंगे तो 20, 25, 24 तक चला जाता है। और ये सब कुछ आपको मिल सकता है सिर्फ क्रूज़ कंट्रोल के इस्तेमाल से। अगर आप ऐसी सड़क पर हैं जहाँ पर खुली सड़कें हैं और घंटों ब्रेक लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, मैं आपको रिक्वेस्ट करूंगा कि वहां पर क्रूज़ कंट्रोल का इस्तेमाल करिए और स्टीयरिंग व्हील संभाल के बैठिए, आपको बेस्ट माइलेज आपकी गाड़ी कोई सी भी होगी वो निकाल कर दे देगी। एक बोनस पॉइंट आपको बताता चलूं जो कि बहुत ज़रूरी होता है माइलेज के लिए। घंटों अगर आप कहीं खड़े हैं ना, गाड़ी स्टार्ट करके आप छोड़ देते हैं, तो ऐसा मत करिए। खड़ी गाड़ी में आपको ना इंजन स्टार्ट करके रखना चाहिए ना एसी चलाना चाहिए। बहुत ज़्यादा 2 4 5 10 मिनट चलता है, लेकिन इससे ज़्यादा अगर आप करते हैं तो माइलेज ही नहीं जाएगा, गाड़ी भी आपकी प्रॉब्लम दे सकती है और ये कोई भी कंपनी सजेस्ट नहीं करती है। तो क्या करना होगा, अगर आप रेड लाइट पर रुकते हैं तो इंजन को बंद कर दीजिए। थोड़ा कष्ट होगा लेकिन माइलेज अच्छा मिलेगा आपको अपनी गाड़ी से। और जिस तरीके से कीमतों ने ना आसमान छूना शुरू किया है, मुझे लगता है आपको थोड़ी-थोड़ी लग्जरी कट करनी शुरू करनी चाहिए जिससे आपके जेब पर ये भारी ना पड़े। मैं तो फिलहाल ये ट्रिक अपना रहा हूँ, आप कब अपनाओगे या अपनाना शुरू कर चुके या फिर अपनाते हुए एक कमेंट करके बताइएगा। मैं आप सभी का इंतज़ार कर रहा हूँ। मेरी द्वारा बताई गई इन बातों को ज़रूर फॉलो करना जिससे आपको बढ़िया माइलेज मिल सके। दोस्तों उम्मीद करता हूँ मेरा ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। फिर भी मुझसे कुछ रह गया है, कुछ और जानना जुड़ना चाहते हैं और ऐसी वीडियोस देखना चाहते हैं तो मेरे इंस्टाग्राम पर चले आएँ, कमेंट करके बताएं, मैं आपके लिए वीडियो ज़रूर लेके आऊँगा। कल फिर मिलता हूँ किसी और वीडियो में। अपना बहुत सा ध्यान रखिएगा।